हाय दोस्तों, नमस्कार। Welcome to innovative GS knowledge with Akash. आज के इस वीडियो हम देखने वाले हैं उन्नीस तारीख का IQIP, उन्नीस का, बीस का, इक्कीस का, तेईस का, यानी कि उन्नीस, बीस, इक्कीस, तेईस, चार दिन का हम IQIP देखने वाले हैं। फिर उसके बाद जो बचा हुआ टॉपिक होगा उसके नेक्स्ट वीडियो में, फिर नेक्स्ट वीडियो में, यानी कि दो से तीन दिन में पूरा टॉपिक हम कवर करवा देंगे। कुछ दिक्कत थी इसी वजह से जो है हम वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे, उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं आज का अपना वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो IQIP कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत नहीं है, इसको आप लोग पढ़ लीजिए करिए। इसे देखिए लिखने से क्या होता है ना, जो आप लिखते हैं वो चीज़ें हमारे दिमाग में बैठ जाती हैं। जैसे कि अगर आपने पूरा का पूरा लेक्चर किया है तो लेक्चर करने के बाद इसे समझ में चीज़ें आ जाती हैं कि भाई यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, किस चीज़ को हम लिखें, तो एक बार इससे क्लियर हो जाता है। जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है कि markets of tomorrow and jobs tomorrow, यानी कि आने वाले, सीधा सीधा कहने मतलब है गरीबी और भूख संबंध विषय, समावेशी विकास और रोजगार कैसे लेकर आए, वहाँ सबसे ये टॉपिक जो है मैच कर जाएगा। यानी कौन से ऐसे उद्योग हैं जहाँ पर आने वाले समय में रोजगार के चांसेज होंगे। ठीक है, ये वहाँ से अटैच हो जाएगा। उसके बाद असर की रिपोर्ट है, एनजीटी है, तीन ये टॉपिक है, यानी कि हमको सीधा सीधा तीन टॉपिक मिल गया कि भाई आने वाले समय में रोजगार को कैसे बढ़ावा दिया जाना चाहिए, कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे रोजगार का जो है अवसर ज़्यादा मिलेगा और किस क्षेत्र में मिलेगा, किस बाजार में मिलेगा, किस मार्केट में मिलेगा। उसके बाद असर की रिपोर्ट क्या कहती है, उसके बाद एनजीटी क्या है। ठीक है, तो एनजीटी से सबसे पहले जो है आ जाता है आपका डीसीटी। हालांकि ये सर ने बीच में कराया था, मैंने यहाँ पे पहले लिख दिया है। तो आइए सबसे पहले हम डीसीटी की बात कर लेते हैं ना, तो ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। डीसीटी, डीसीटी में क्या है भैया, एनजीटी है। एनजीटी का मतलब होता है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल या ट्रिब्यूनल, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण। इसकी अगर स्थापना की हम बात करें तो इसकी स्थापना होती है राष्ट्र मतलब राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 के तहत। किसकी स्थापना? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की स्थापना। एक एक्ट आता है 2010 में जिसका नाम होता है राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम, यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के तहत एनजीटी की स्थापना होती है। अगर इसके हम कार्य की बात करें तो भैया इसका कार्य जो होता है वन, पर्यावरण और उससे संबंधित अन्य प्राकृतिक संसाधन के संरक्षण के लिए इसको बनाया गया था। उसका कुशल रूप से संचालन किया जाए और उसको सफलतापूर्वक हासिल किया जाए उसके उद्देश्यों को। ठीक है, तो इसलिए बनाया गया था एनजीटी, यानी कि पूरा पूरा पर्यावरण से संबंधित है, पेड़ पौधे। ठीक है, ऊपरी बात एकदम समझ में आ रही होगी। भारत एक विशेष पर्यावरण न्यायाधिकरण स्थापित करने वाला दुनिया का पहला विकासशील देश है, ये ध्यान रखने वाली बात है आपको। ठीक है, दुनिया में मतलब दुनिया में विकासशील देशों में सबसे पहला देश ऐसा है जिसने क्या किया है, एक विशेष पर्यावरण से संबंधित न्यायाधिकरण की स्थापना की है।
उसके पहले कौन कौन किया है तो ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के बाद अगर हम बात करें तो भाई तीसरा देश आ जाता है, ठीक है। संरचना की बात करें तो इसमें कौन कौन से लोग शामिल होते हैं तो एक अध्यक्ष होता है जो पूर्णकालिक होता है, न्यूनतम दस और अधिकतम बीस पूर्व पूर्णकालिक न्याय न्यायिक सदस्य होते हैं इसमें, और न्यूनतम दस और अधिकतम पूर्ण बीस विशेषज्ञ सदस्य होते हैं। इस तरीके की संरचना हो गई। अगर हम इसके उद्देश्यों की बात करें, हम्म, अगर इसके हम उद्देश्यों की बात करें तो भैया प्राकृतिक पर्यावरण से संबंधित जो है चीज़ों से, उसके बाद लोगों या संपत्ति को किसी भी चीज़ से मतलब अगर नुकसान होता है तो उसका मुआवजा देना, बहुविषयक पर्यावरणीय विवादों का प्रबंधन करना, और ये सारे मतलब इसके उद्देश्य हो जाते हैं। कुल कहने का मतलब प्राकृतिक पर्यावरण से संबंधित जो कुछ भी मामले हैं उसको देखना, लोगों या संपत्ति को हुए किसी भी नुकसान का मुआवजा देना और इसी से संबंधित पर्यावरणीय विवादों का प्रबंधन करना, ये इसके क्या हो गए मूल उद्देश्य हो गए। शक्तियाँ और कार्य की अगर हम बात करें तो भैया पर्यावरण कानून की उन्नति के लिए एक मार्ग प्रदान करने की एकमात्र संस्था आती है एनजीटी। हाई कोर्ट में पर्यावरणीय मुकदमे को कम करने का भी इसका जो है कार्य है कि भाई हाई कोर्ट में जो पर्यावरण से संबंधित मुद्दे जाते हैं उनको कम किया जाए। पर्यावरणीय विवादों के लिए तेज, किफ़ायती और कम औपचारिक वाला विकल्प ये बनाने की कोशिश करता रहता है कि भाई कम से कम जो पर्यावरण के मुद्दे हैं उनको तेज़ी से अलग तरीके से निपटाने की कोशिश की जाए। तो तेज़, किफ़ायती मतलब सस्ता, कम औपचारिक यानी कि इसमें कम से कम औपचारिकताओं की व्यवस्था हो और जिसके तहत ज़्यादा से ज़्यादा आउटकम निकाला जा सके, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा मामलों को सुलझाया जा सके जो कि पर्यावरण से संबंधित हों। अगला है पर्यावरणीय नुकसान को कम करना है। ई आई ए का पहला मतलब सॉरी <laughs> मतलब ई आई ए का पालन करवाना, ठीक है। उसके बाद मुआवजा और सहायता देना। तो ये हो गई इसकी शक्तियाँ और कार्य। अब देखिए निम्नलिखित के तहत नागरिक मामलों को करना, क्या करना, जल अधिनियम का जो है प्रदूषण के रोकथाम, यानी कि जल अधिनियम प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण उन्नीस सौ चौहत्तर, जल उपकर अधिनियम प्रदूषण की रोकथाम नियंत्रण उन्नीस सौ सतहत्तर, वन अधिनियम संरक्षण उन्नीस सौ अस्सी, वायु अधिनियम प्रदूषण की रोकथाम नियंत्रण उन्नीस सौ इक्यासी, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, सार्वजनिक देयता बीएम बीमा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, जैविक विविधता अधिनियम दो हज़ार दो। यानी कि इन सब के तहत मामलों को निपटाना, यानी कि ये सब मामलों के अंतर्गत क्या करता है या केसों की सुनवाई करता है, मुकदमों को सुनवाई करता है, ठीक है, सीधी सीधी बात है।
तो ये हो गया एनजीटी के बारे में। आइए अब हम देख लेते हैं अगला क्या है, topic number one, education system needs are raising. तो ये मॉडल क्वेश्चन है कि आपको लगता है कि भारत की शिक्षा प्रणाली कल के बाजार और कल की नौकरियों के लिए तैयार है? चर्चा करें। समावेशी भविष्य के लिए शिक्षा में निवेश सबसे महत्वपूर्ण चालक है। मॉडल क्वेश्चन है। आइए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। The World Economic Forum summit at Davos. Davos में हाल ही में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की समिट हुई है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। तो यह कब हुई है? पंद्रह से बीस जनवरी के बीच में हुई। इस दो रिपोर्ट प्रकाशित की गई है। दो रिपोर्ट में दो चीज़ें बताई गई हैं, यानी कि कल के बाजार और कल की नौकरियां। कल के बाजार के अंतर्गत बताया गया है कृषि क्षेत्र और प्रौद्योगिकी, ये दो चीज़ें क्या हुई हैं, मतलब सामने आई हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से, यानी कि इनका ज़्यादा बढ़ चढ़ कर हिस्सा रहा है हमारी जीडीपी में या किसी भी देश की जीडीपी में, अगर ये दो चीज़ मजबूत रही हैं तो। कल की नौकरी अगर हम बात करें तो समावेशी, न्यायसंगत और टिकाऊ होनी चाहिए, इसकी बात की जा रही है या की जाएगी आगे, ठीक है, वही हम देखेंगे सब। इसकी दो श्रेणियां बताई गई हैं, सामाजिक नौकरियां, ग्रीन जॉब। सामाजिक नौकरियां शिक्षा, स्वास्थ्य, पोषण, विकास, इन सबसे संबंधित हो जाएंगी, यानी जो भी सामाजिक नौकरियां होती हैं। <clears throat> उसके बाद ग्रीन जॉब्स में होता है कृषि, वानिकी, मत्स्य, पर्यावरण आदि। वानिकी का मतलब आपको अगर नहीं पता तो बता दें, वानिकी का मतलब होता है जो भी छोटे मोटे पेड़ पौधे होते हैं उनको लगाने की, लगाने से जो हमारे आय प्राप्त होता है, जिससे हम कुछ प्राप्त कर सकते हैं, पैसा वैसा, जैसे कि फूल हो गया, सब्जी हो गए, फल हो गए, ये सब क्या आते हैं वानिकी में अंतर, वानिकी के अंतर्गत आते हैं, जो कि कृषि का एक भाग है। आइए आगे चलते हैं, रिपोर्ट क्या कहती है उसको देख लेते हैं। रिपोर्ट क्या कहती है भैया, इन दस अर्थव्यवस्थाओं से अगले दस, मतलब अगले दशक में, यानी कि आने वाले दस साल में अड़सठ मिलियन से अधिक रोजगार सृजित होने की संभावना बताई गई है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ऐसा कहता है। W E F analysed ten major economies, यानी कि डब्ल्यू ई एफ क्या किया है, दस बड़ी अर्थव्यवस्थाओं को चिन्हित किया है आने वाले समय के लिए। तो भैया Australia, Brazil, China, Germany, India, Japan, South Africa, Spain, UK और यूएसए, ये दस अर्थव्यवस्थाओं से क्या कह रहा है कि आने वाले समय में अड़सठ मिलियन से भी अधिक रोजगार सृजित होने की संभावना है। ठीक है, इस चीज़ को जानते रहिएगा। उसके बाद अब हम चुनौतियां देख लेते हैं कि चुनौतियां कौन-कौन सी हैं कल के बाजार और कल की नौकरियों के अंतर्गत। तो भाई दो तिहाई आबादी भारत की कृषि दर पर निर्भर करती है, कौशल और तकनीकी का अभाव है, कहने का मतलब है दो तिहाई, यानी कि तीन में से दो लोग क्या करते हैं, कृषि पर निर्भर हैं, कौशल और तकनीक का अभाव है। और इसके अगर हम कारण की बात करें तो भैया शिक्षा में निवेश का कम होना, इसलिए ये बातें हैं। और भारत कहाँ है अगर बात करें इस मामले में, किसके मामले में, शिक्षा के मामले में, तो एक असर की रिपोर्ट आती है। असर का रिपोर्ट का मतलब होता है annual status of education report, ये असर का फुल फॉर्म हो गया। 2022 का जो है डाटा आया है, रिलीज हुआ है इसका डेट। इसके पहले ये आया था 2018 में। तो इसमें क्या किया गया जाता है असर में, रिपोर्टेड बाई, मतलब किसके द्वारा रिपोर्टेड किया जाता है, तो भैया प्रथम एजुकेशन यानी कि प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन है, मतलब प्रथम फाउंडेशन है, उसी के द्वारा ये प्रेजेंट किया जाता है। इसमें क्या कहा गया कि भैया स्कूलों में सीखने के परिणाम पर आधारित रिपोर्ट बताई गई है। और असर अपनी तरह का सबसे पुराना सर्वेक्षण भी माना जाता है, जो कि 2005 से कार्य कर रहा है। तो इसमें क्या कहा गया है कि किस आधार पर और किस एज में बच्चे क्या सीखते हैं, क्या नहीं सीखते हैं और क्या सीखना चाहिए, इसी की बात इसमें की जाती है। ठीक है, तो आइए हम एक बार अपनी नज़र डालते हैं असर रिपोर्ट पर। चलिए, असर रिपोर्ट, असर रिपोर्ट में क्या बत, मतलब बातें बताई जाती हैं कि नामांकन का स्तर छः से चौदह वर्ष है और इसमें जो है 2010 में छियानवे परसेंट, दो हज़ार चौदह में छियानवे दशमलव सात परसेंट, दो हज़ार अट्ठारह में सत्तानवे दशमलव दो परसेंट, दो हज़ार बाईस में अट्ठानवे दशमलव चार परसेंट। ध्यान रखिएगा, नामांकन का स्तर है ये कि कितने लोग नामांकन कर रहे हैं, कितने लोग एडमिशन ले रहे हैं। ये तो हो गई टोटल की बात। गवर्नमेंट सेक्टर की अगर हम बात करें, यानी कि गवर्नमेंट स्कूलों की अगर बात करें तो इकहत्तर परसेंट, चौंसठ, पैंसठ, बहत्तर। प्राइवेट में यही तेईस, तीस, तीस, पच्चीस का अनुपात है। यानी कि ये आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट पे प्राइवेट में लोग कितना और आ, कितने की वृद्धि, कितने की घटाव कर रहे हैं नामांकन को लेकर। समझ और अंक ज्ञान पढ़ने में जो है निपुण पहल जो है थी वह सहायक हुई। एफ एल एन पहल भी सहायक हुई। निपुण का मतलब हो गया national initiative for professing proficiency in reading with understanding and numeracy. F L N पहल का मतलब हो गया फंडामेंटल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी। यानी ये दो पहल ऐसे थे जिसकी वजह से 80 परसेंट स्कूलों का कहना है कि ये पहल हमें दिशा निर्देश और शिक्षक को प्रशिक्षित किए हुए हैं, इसी की वजह से नामांकन और इसी की वजह से थोड़ी सी एजुकेशन में बढ़ोतरी हुई है। अब हम बात कर लेते हैं what is Nipun Bharat, यानी कि ये निपुण भारत क्या है। तो भैया 2020 के नेप में, यानी कि नेप 2020 के तहत शिक्षा मंत्रालय द्वारा यह शुरू किया गया था। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने जुलाई 2021 में इसे शुरू किया।
इसके अगर उद्देश्य की बात करें तो भारत में प्रत्येक बच्चा ग्रेड तीन के अंत तक आधारभूत संख्या और साक्षरता प्राप्त करे, यही इसका उद्देश्य था। 2026 तक यानी 2026-27 तक अपने लक्ष्य को प्राप्त करना, तीन से नौ वर्ष के बच्चों पर जोर देना, एफ एल के सार्वभौमिक कौशल में मदद करना, ये हो गया निपुण के बारे में। अब आइए बात कर लेते हैं हम F L, F L N mission के बारे में, यानी कि फंडामेंटल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी के बारे में। ये क्या है? तो ये भी भैया उन्नीस दो हज़ार बीस का एक प्रमुख अंग है। इसके अगर उद्देश्यों की बात करें तो पढ़ने समझने के साथ प्रतिक्रिया करने में सक्षम बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है, यानी कि बच्चा पढ़े, समझे और उसका रिएक्ट करे, ठीक है, समस्या का समाधान करे, संख्या का बोध हो, तर्क शक्ति को विकसित करना, गणितीय सोच को आगे लेकर आना, यानी कि गणितीय सोच वाले विद्यार्थियों को बढ़ाना, गणितीय सोच की प्रक्रिया उनके अंदर डेवलप्ड करना, ठीक है। भारत में शिक्षा आपातकाल ये रहा है, मतलब ऐसा कहना है शिक्षा मंत्रालय का। तो भैया अधिकांश राज्यों ने अपनी आय का 2.5% से 3.1% तक शिक्षा में खर्च किया है, तो इसलिए इसको कहा गया भारत में शिक्षा आपातकाल, ये शिक्षा मंत्रालय का ही कहना है, ठीक है। वर्ल्ड बैंक एक स्टडी करता है, उसके अनुसार देख लेते हैं मतलब कौन कितना क्या खर्चा करता है। तो भारत अपने बजट का 14% खर्च करता है, वियतनाम 18% खर्च करता है, इंडोनेशिया 20% खर्च करता है। किस पर? शिक्षा पर। किसका? बजट का। ध्यान रखना है, आय का, बजट का, या किस चीज़ का कितना लोग खर्च करें, यह ध्यान रखिएगा। वर्ल्ड बैंक के अनुसार यह है बजट का, नॉट जीडीपी का, नॉट आय का, ठीक है। आय का, बजट का, जीडीपी का, तीनों अलग-अलग डाटा है, ध्यान रखिएगा। ऐसे में अगर हम बात करें वे फॉरवर्ड की बात, अगर हम मतलब हमसे पूछा जाए तो हम सभी से यही कहना चाहेंगे, या हम सभी को ये सीधी सी बात मतलब नज़र आती है कि सभी क्षेत्रों में, यानी कि शिक्षा के सभी क्षेत्रों में क्या करना है, इन्वेस्ट करना है और आर एन डी करना है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये पहला टॉपिक समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक है ग्लोबल स्टॉक स्टॉक टेक यानी जीएसटी क्या है, ग्लोबल वार्मिंग को सीमित करने में इसकी क्या भूमिका है, चर्चा करें। यह हो गया मॉडल क्वेश्चन। दूसरा मॉडल ऐसे है कि जलवायु कार्रवाई अकेले हासिल नहीं की जा सकती है, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की एकता की जरूरत है। What is the news, news क्या है, A D S W twenty three. A D S W, A D S W का मतलब क्या हो गया, अबू धाबी सस्टेनेबिलिटी वीक। ये कॉप ट्वेंटी एट से पहले एस डी जी की सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की प्राथमिकताओं पर ध्यान देने के लिए बात की गई है। यूएई के पास 28 यानी कि कॉप 28 की अध्यक्षता है, इसी के लिए ये बात पहले ही की जा रही है। एक तरह से समझिए कि समीक्षा हो रही है, है ना। ये भैया 10 जनवरी 2023 को सुल्तान अल जबर को कॉप 28 का अध्यक्ष नामित हुआ किया गया, जो कि दिसंबर 2023 में होना है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। यूएई के लिए ऐसे में अवसर क्या है, यूएई में इसके लिए अवसर क्या हो सकते हैं? तो भैया जलवायु अनुकूल वैश्विक ऊर्जा संक्रमण, हानि और क्षति की निधि, ये तीन बातें नज़र आती हैं, ठीक है। ये जो कि हम लोग 26 और 27 को पढ़ते समय भी हमने पढ़ा था, अगर आपने ध्यान दिया होगा कि भाई जलवायु अनुकूल से संबंधित या जलवायु अनुकूल के अकॉर्डिंग हमें कार्य करना है, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण से जो है बातें करनी है, इसके ऊपर बात करनी है, इसको आगे बढ़ाना है। हानि और क्षति निधि यानी कि जो भी हानि है उससे संबंधित जो है निधि या फंड या कोष की व्यवस्था करने के ऊपर बातचीत करना क्या है, यूएई के लिए ज़रूरी हो जाएगा कॉप ट्वेंटी एट में। आप लोग अगर याद होगा तो कॉप ट्वेंटी सेवन कहाँ पर हुआ था और कब हुआ था ये जरूर बताइएगा, अभी हाल ही में हुआ है, ध्यान रखिएगा। Area focus for COP twenty eight यानी कौन कौन से एरिया है कि भाई कॉप ट्वेंटी एट में फोकस करने चाहिए, तो वही बात है कॉप ट्वेंटी एट को समाधान कॉप के रूप में देखना चाहिए। समाधान कॉप ये आपको पता होगा, सुनील सर ने दिया था, बताया था पहले ही। कमज़ोर और विकासशील देशों की आवाज़ को आगे बढ़ाना, जलवायु वित्त के लिए आम सहमति को बनाना, वही मतलब जलवायु से संबंधित हाँ रिसर्च डेवलपमेंट फंड ये सारी चीज़ें हैं वही, ठीक है, क्योंकि इसमें जो विकसित देश है ना वो कार्य नहीं कर रहे हैं। आगे बात कर लेते हैं why is U A E important. तो भैया पेरिस समझौते की पुष्टि करने वाला पहला खाड़ी देश है, इसलिए यह इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है। 2050 तक नेट जीरो रणनीति पहले की घोषणा करने वाला पहला देश है, इसलिए यूएई ज़रूरी है। उसके बाद मैक की शुरुआत करने वाला पहला देश है, मतलब यूएई के, यूएई और इंडोनेशिया, ये दोनों लोग मिलकर मैक की शुरुआत किए थे। मैक क्या है ये अच्छे से मैंने करा दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आई बटन पे भी आ रहा हो देख लीजिएगा, मैक के बारे में पता चल जाएगा, ठीक है, या सर्च कर लीजिएगा मैक क्या है। पिछले 16 वर्षों में 70 प्लस देशों में आर ई के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, अ, जो है के लिए पचास, पचा-, पचास बिलियन डॉलर निवेश किया गया। आर ई का मतलब रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, ठीक है, कौन किया है, यूएई किया। तो भैया इन सब चीज़ों की वजह से यह क्या है, इंपॉर्टेंट है। पहला जीएसटी कॉप ट्वेंटी सिक्स पर भी शुरुआत किया गया, पहला जीएसटी कॉप ट्वेंटी एट पर समाप्त होगा 2023 में, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ग्लोबल स्टॉक टेक की। तो यह एक प्रकार का ऑडिट है जो घोषित जलवायु महत्वाकांक्षा और वास्तविकता के बीच को अंतर को प्रदर्शित करेगा। सीधा सीधा कहने का मतलब है ग्लोबल स्टॉक टेक ये क्या है, एक प्रकार का ऑडिट है, एक प्रकार का ये समझिए कि अपडेट है कि अपडेट करेगा कि भाई जो आपने जलवायु से संबंधित घोषणाएँ किया था और जो इस समय की चीज़ें हैं उन दोनों के बीच में कितना अंतर है, इसी को ये प्रेजेंट करेगा जीएसटी, ठीक है। यानी कि अपडेट है, एक अपडेटर है, ठीक है, एक जो है जलवायु से संबंधित अपडेट देने वाला एक माध्यम है जीएसटी, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी। इक्कीस सौ तक ग्लोबल वार्मिंग डेढ़ परसेंट यानी कि वन पॉइंट फाइव परसेंट का रक्ष लक्ष्य रखा गया था पेरिस समझौता 2015 में, ये ध्यान रखिएगा। तो ये होता है उन्नीस तारीख का ख़त्म। अब आते हैं अपने बीस तारीख पर। IQIP कॉन्सेप्ट, ये सारी चीज़ें आप देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, तारीख पे तारीख। उसके बाद जो है issue planning plaguing the decade old POCSO act, old POCSO act के बारे में देखेंगे, आशा रिपोर्ट देखेंगे, ठीक है। फिर से क्या है कैसे है, चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं व्हाट इज़ द पॉक्सो. तो भैया 19 जून 2012 में ये बना था, 14 नवंबर 2012 में ये प्रवर्तन हुआ था, यानी बना 2012 में 19 जून को, और ये लागू हुआ कब, 14 नवंबर 2012 को। Protection of children from protection of children from sexual offence act 2012 के तहत इसको लाया गया था। और इस ये हो गया पॉक्सो का फुल फॉर्म भी, protection of children from sexual offence, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। बच्चों को 18 वर्ष से कम यौन हमले से बचाने के लिए इसको लाया गया था, बनाया गया था। इसे महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के तहत 2012 में पारित किया गया था। लिंग तटस्थ कानून है, यानी कि दोनों लिंग की तरफ, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों के साथ अगर कोई भी जो है यौन से संबंधित मामला दर्ज आता है तो उससे उसको यही निपटाता है, ठीक है, यानी कि यही एक्ट के द्वारा उसको जो है कार्रवाई की जाती है। यौन शोषण का मतलब होता है यौन उत्पीड़न, पोर्नोग्राफी, पेनिट्रेटिव और नॉन पेनिट्रेटिव, ये सब चीज़ें आती हैं किसके अंतर्गत, यौन शोषण के अंतर्गत आती हैं। जांच प्रक्रिया के दौरान एक पुलिस बाल रक्षक होगा, ये भी इसी में व्यवस्था किया गया है। इसी के साथ और क्या-क्या व्यवस्थाएं की गई हैं, आइए इसको भी देख लेते हैं। इसी के साथ भैया भी व्यवस्था किया गया है कि जांच प्रक्रिया बच्चों के अनुकूल स्थान या स्थिति या पर्यावरण के हिसाब से होना चाहिए, यानी कि कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है बच्चों के हिसाब से ही उनके मतलब उनसे पूछताछ करना है, ये अनिवार्य बताया गया है पॉक्सो एक्ट में। बाकी रियल क्या है वो आप सब भी जानते हैं। रिपोर्ट करने की तारीख से एक वर्ष भीतर निपट निपटाने का भी प्रावधान किया गया है कि भैया जिस दिन रिपोर्ट किया जाए उसके एक साल में भी, मतलब एक साल में ही क्या किया जाए, निपटा दिया जाए इस मुकदमे को या फिर इस रिपोर्ट को, इस मामले को। उसके बाद एक विशेष न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था। कार्यान्वयन की निगरानी हेतु दो प्रकार की चीज़ें बनाई गई थी, एक था एन सी पी सी आर, एक था एस सी पी सी आर। ये N C P C R क्या था, national commission for the protection of child right, यानी कि राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग। दूसरा क्या था, स्टेट कमीशन, यानी कि एक था नेशनल लेवल पर, एक था राज्य के लेवल पर, दोनों बात एक ही है। तो राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग, एक था राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग। ये दो चीज़ें बनाई गई थी किसके किसके तहत? पॉक्सो एक्ट के तहत। ये दोनों क्या है भैया? वैधानिक निकाय हैं, ये ध्यान रखिएगा। इसके अगर उद्देश्य की बात करें तो भैया बच्चों को यौन हमले, यौन उत्पीड़न और अश्लील साहित्य के अपराधों के परीक्षण और संबंधित मामलों के लिए विशेष न्यायालयों की स्थापना करना था। किसका उद्देश्य? पॉक्सो का उद्देश्य। आइए अब हम बात कर लेते हैं चाइल्ड राइट्स इन डीपीएसपी, यानी कि directive principle of state policy में क्या बच्चों के राइट दिए गए। अनुच्छेद उनतालीस एफ के तहत राज्य का दायित्व होगा बच्चों को अवसर देना, बच्चों को सुविधाएँ देना, स्वस्थ और स्वतंत्रता, गरिमा, इन सब की स्थिति का जो है विकास करना राज्य का उत्तरदायित्व है। बचपन और युवा शोषण, नैतिक और भौतिक, इन सब का जो है परित्याग होना चाहिए, यानी कि बचपन में और युवा में शोषण, नैतिक, भौतिक का परित्याग, ठीक है, ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए मैंने लिखा था परित्याग नहीं होना चाहिए, यानी उसका शोषण नहीं होना चाहिए, नैतिकता को आगे बढ़ाना, ठीक है, भौतिक परित्याग जो है ना हो। पॉक्सो एक्ट को चुनौती देने वाले कुछ मुद्दे हैं, यानी कि क्या इसमें खामियाँ हैं, तो भैया सजा की खराब दर है, न्याय की गुणवत्ता में जो है कमी है या विलंब है, किशोर लैंगिकता का अपराधीकरण है, सहमति की उम्र जो होती है केंद्र बताता है अट्ठारह साल, सुप्रीम कोर्ट कहता है सोलह साल, ठीक है। तो ये कुछ थोड़ी बहुत चुनौतियाँ हैं। भारत में जल्द पहल, ये जल्द पहल क्या है, तो भैया रिपोर्ट इसके द्वारा आई है, शीर्षक है पॉक्सो का एक दशक। तो जल्द पहल के द्वारा पॉक्सो एक्ट पर एक जो है रिसर्च आया है, विश्व बैंक के डिजूरे कार्यक्रम के सहयोग से ये आया था। तो अब ये जल्द क्या है, डिजूरे क्या है, तो जल्दी क्या है भैया, जल्द या जल्दी, तो जल्दी का फुल फॉर्म होता है justice access and lowering delays in India. De jure का क्या है, data evidence for justice reform. इन दोनों के रिपोर्टों के अगर हम निष्कर्ष की बात करें तो इसके अनुसार बताया कि भैया तिरालीस दशमलव चार चार परसेंट मुकदमे दोष मुक्ति में समाप्त हो जाते हैं और चौदह दशमलव जीरो तीन परसेंट मुकदमे सजा में समाप्त होते हैं। यानी कि दोष मुक्ति वाले कितने हैं, तिरालीस हैं, दोष सिद्धि वाले कितने हैं, चौदह हैं। यानी कुल अगर मतलब रिपोर्ट है या कुल जो मामला है, जो कुल केस है सौ परसेंट, तो सौ में से ये मानिए कि तिरालीस लोग क्या हो जा रहे हैं, दोष मुक्त हो जा रहे हैं, और चौदह लोग क्या हो रहे हैं, दोष सिद्धि में जा रहे हैं। तो सभी राज्यों में दोष मुक्ति का मामला सबसे ज़्यादा है और दोष सिद्धि का मामला सबसे कम है, ये ध्यान रखिएगा। यानी कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा छूट जा रहे हैं और कम से कम लोग क्या हो रहे हैं, सज़ा काट रहे हैं। तो एक तरफ अध्ययन, एक तरफ अधिनियम। अध्ययन क्या कहता है, यानी कि रिपोर्टें क्या कहती हैं कि मामले को निपटाने में लगा समय पाँच सौ नौ दशमलव सात आठ दिन एवरेज, लेकिन अधिनियम क्या कहता है कि एक वर्ष में निपट जाने का या निपटा जा निपटाने का प्रावधान करता है। तो ये हो गया अध्ययन, ये हो गया अधिनियम, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अध्ययन, अध्ययन के अनुसार ये है, अधिनियम के अनुसार ये है।
अब हम बात कर लेते हैं किशोर यौनिकता का अपराधीकरण। तो भैया किशोर कामुकता अपराध यानी कि अकॉर्डिंग जो है एक्ट, अकॉर्डिंग टू एक्ट, और 18 वर्ष से कम के बच्चों के बीच हुई सहमति से सभी यौन कृत्य अपराध हैं। यानी कि ये दो बातें निकल कर आती हैं और यही अति अपराधीकरण की ओर ले जाता है कि अगर भैया 18 वर्ष से कम लोग ऐसा कुछ करते हैं तो वह क्या है, अपराध है। और इसी के अंतर्गत जो है according to N C R B national crime report bureau का रिपोर्ट आता है 2021 में, पॉक्सो के तहत पकड़े गए किशोर 16 से 18 वर्ष के बीच में ही थे। 2017 से 21 के बीच में 18 परसेंट की इसमें वृद्धि भी देखी गई है। और जो चुनौतियाँ हैं, चुनौतियों के अंतर्गत ही क्या है, न्यायालयों का अत्यधिक भार है, पुलिस में महिलाओं की कमी है, आयु निर्धारण का मामला है जो कि होना चाहिए कुछ और होगा, हो रहा है कुछ। जैसे कह दें कि हम आपका डेट ऑफ बर्थ होता है कुछ और मार्कशीट में होता है कुछ और। जांच की अवधि में कुछ बातें हैं, कुछ दिक्कतें हैं जिसकी वजह से जो है पॉक्सो एक्ट की जो है समस्याएं और बढ़ जाती हैं और जटिल हो जाती हैं। अब ये हो गया आपका पूरा का पूरा पॉक्सो एक्ट, पॉक्सो एक्ट की क्रियाविधि, पॉक्सो एक्ट से संबंधित जितने भी मामले क्या, कैसे, क्यों, कहाँ, वो सारी चीज़ें आपने देख लिया। अब यहाँ से जो है दूसरा टॉपिक मेरे लिए स्टार्ट हो जाता है, भारत में शिक्षा ढांचा क्या है। तो भैया जीरो से छः वर्ष के लिए होता है क्लास जो है प्ले ग्रुप, और ये इसे कहा जाता है प्री प्री प्राइमरी। और छः से ग्यारह वर्ष के बीच में होता है क्लास एक से पाँच, इसे कहा जाता है प्राइमरी। और सोलह से चौदह वर्ष होता है, सॉरी ग्यारह से चौदह वर्ष, छः से ग्यारह, ग्यारह से चौदह, ग्यारह से चौदह होता है क्लास छः से आठ तक, इसे कहा जाता है अपर प्राइमरी। और ये छः से चौदह यानी कि प्राइमरी और अपर प्राइमरी, इसे कहा जाता है नॉन फॉर्मल सेंटर्स, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये थोड़ा सा मतलब कॉन्सेप्ट के लिए है और कुछ नहीं। चौदह से सोलह के बच्चों को जो होते हैं उन नौ से दस में पढ़ते हैं, इन्हें कहा जाता है सेकेंडरी स्कूल। और सोलह से अट्ठारह के बीच में जो होते हैं वो पढ़ते हैं ग्यारह से बारह तक, इसे कहा जाता है सर सेकेंडरी स्कूल। अट्ठारह से प्लस जो होते हैं वो हायर एजुकेशन प्राप्त करते हैं, बी ए एम आई है ना, वो सब P H D M S D B tech M tech, वो सारे लोग को। तो ये थोड़ा सा आप समझते रहिए और कुछ नहीं। अपने वो कई अपने शब्दावलियों को मजबूत करने के लिए भाई प्री प्राइमरी में ये होना चाहिए, प्राइमरी में ये होना चाहिए, सेकेंडरी में ये होना चाहिए, है ना, ये सारी चीज़ें। अब एक बात है, यानी कि एक न्यूज़ है, शैडो बैनिंग क्या होता है। शैडो बैनिंग क्या है, किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म यानी जब भी आप कुछ चलाते रहते हैं तो यूजर्स को बिना सचेत किए हुए लेख वीडियो की सदृशता को कम कर देता है, यानी कि उसको धुंधला कर देता है, उसे कहते हैं शैडो बैनिंग। ये ज़्यादातर वेबसाइटों पर होता है जब आप कुछ पढ़ते वढ़ते रहते हैं या कुछ भी खोले रहते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा शैडो बैनिंग क्या है।
अब बात आ जाती है भैया इक्कीस जनवरी की। इक्कीस जनवरी तो इसे हम सोच रहे हैं वीडियो लंबा हो जाएगा और इस वजह से इसको यहीं पर हमें समाप्त करना होगा। तो इक्कीस का और तेईस का हम नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका कंटेंट अवेलेबल करा देंगे। तो अभी के लिए यहीं तक। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।